अब हम देखते हैं प्रॉब्लम नंबर सिक्स। हम सीधे प्रॉब्लम पे आ रहे हैं। तो इस प्रॉब्लम में दो पार्ट हैं। तो पहला पार्ट देखिए, A U-tube manometer is used to measure a pressure of water in a pipeline which is in excess of the atmospheric pressure. तो देखिए U-tube manometer से हमको यहाँ पे प्रेशर मेजर करना है और इसका प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा है। The right limb of the manometer contain mercury and is open to the atmosphere. The contact between the water and the mercury in the left limb. Determine the pressure of the water in the main line. तो हमको यहाँ पे प्रेशर निकालना है, ठीक। तो हमारा तरीका, हम यहाँ से चलेंगे, फिर यहाँ पे नीचे जाएंगे, नीचे जाते तो हम प्लस रो जी एच लिखते हैं, फिर इसको हम छोड़ देंगे, इतनों को नहीं लेंगे क्योंकि जितना प्लस रो जी एच आएगा उतना माइनस रो जी एच आएगा, वो कट जाएगा। फिर यहाँ से हम ऊपर जाएंगे। तो देखिए प्रेशर एट ए हमने लिखा, फिर यहाँ पे हम नीचे गए, नीचे जाएंगे तो plus rho one G H one लिखा। रो वन है, वाटर है, वाटर के रो कितना रहेगा हंड्रेड, फिर जी वाटर के लिए एच वन कितना है, that is point one है, ये टेन सेंटीमीटर उसको मैंने मीटर में रख लिया। अब यहाँ पे ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं तो minus rho two G H two, rho density of mercury कितना है तेरह हजार छह सौ K G per metre cube, G nine point eight one, H two, H two मतलब ये वाला डिस्टेंस, वो कितना है टेन सेंटीमीटर है, तो इसको मैंने मीटर में यहाँ पे रख लिया है। तो इससे प्रेशर एट ई आपका निकल के आ जाएगा, that is बारह हजार तीन सौ साठ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये इस प्रॉब्लम का पहला पार्ट था। तो देखिए पहले पार्ट में इसने क्या बोला, a U tube manometer is used to measure the pressure of the water in the pipeline. तो हमको क्या निकालना था, determine the pressure of water in the main line. Main line में जो वाटर का प्रेशर कितना होगा। अब इसका सेकंड पार्ट पे देखिएगा, if, if the difference in the level of mercury in the limb of a U-tube is 10 centimeter and the free surface of the mercury is in the level with the center of the pipe. If the pressure of the water in the pipe is reduced to 9810 Newton per meter square, यहाँ का प्रेशर क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। यहाँ का प्रेशर अगर रिड्यूस हो जाएगा तो यहाँ पे मरकरी क्या होगा, यहाँ पे नीचे आ जाएगा और यहाँ पे मरकरी कहाँ चले जाएगा, ऊपर चले जाएगा। Calculate the new difference in the level of the mercury. नया लेवल हमको देखना है। देखिए प्रॉब्लम को हम फिगर से समझते हैं। देखिए यहाँ पे आपने प्रेशर निकाला, यहाँ पे प्रेशर कितना निकाला, बारह हजार तीन सौ साठ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ पे क्या हुआ, प्रेशर रिड्यूस हो गया। ये देखिए प्रेशर आपका रिड्यूस हो गया, तो जो मरकरी यहाँ तक भरा हुआ था वो नीचे आ गया। यहाँ पे कितना नीचे आ गया, एक्स नीचे आ गया।
और यहाँ पे जो मरकरी था यहाँ पे एक्स आपका ऊपर चले जाएगा, तो नया जो मरकरी का लेवल मिलेगा वो कितना मिलेगा, टेन माइनस टू एक्स मिलेगा। ये नया मिल गया आपको, ये अपने को निकालना है। हमको क्या याद ध्यान रखना है, यहाँ से ये एक्स नीचे आएगा तो यहाँ पे एक्स क्या होगा, ऊपर आ जाएगा। तो पहले ये टोटल डिस्टेंस कितना आ रहा था, पहले ये टेन था, टेन में से ये एक्स माइनस कर दीजिए, ये एक्स माइनस कर दीजिए, तो ये नया हाइट ये कितना आ जाएगा, टेन माइनस टू एक्स आपका आ जाएगा। अब देखिए हमें क्या निकालना है, हमें टेन माइनस टू एक्स की वैल्यू निकालनी है। और यहाँ पे प्रेशर वो कितना बोल रहा है, nine eight one zero newton पर मीटर स्क्वायर है। तो देखिए हम यहाँ से चलना चालू करेंगे, तो यहाँ पे यहाँ तक तो प्रेशर कितना रहेगा, पी ए के जितना, that is nine eight one zero newton पर मीटर स्क्वायर रहेगा, that is P A हमने लिखा। ठीक, उसके बाद देखिए हम यहाँ पे नीचे आ रहे हैं, हम इतना नीचे आए, हम टेन माइनस एक्स नीचे आए। देखिए ये पूरा कितना था आपका, टेन था, और ये जो है ये एक्स ऊपर चला गया, तो ये जो डिस्टेंस आएगा ये टेन माइनस एक्स आ जाएगा। तो इसको हम क्या लिखेंगे, plus rho one G H one लिखेंगे। तो रो वन क्या है, ये जो लिक्विड है उसकी डेंसिटी, वाटर की, वाटर की डेंसिटी कितनी है, वन थाउजेंड है, जी कितना है नाइन पॉइंट एट वन है, एच वन कितना है, that is ten minus x. अब टेन माइनस एक्स को देखिए मैंने सौ से डिवाइड किया है क्योंकि ये सेंटीमीटर में आता है, उसको मुझे मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे है, इतने पोर्शन को तो आपको लेना ही नहीं है क्योंकि जितना प्लस रो जी एच आएगा उतना ही माइनस रो जी एच आएगा। अब यहाँ से देखिए हम ऊपर जाएंगे, इतना हम यहाँ से ऊपर जाएंगे, इसमें मरकरी भरा है, ऊपर जाएंगे तो देखिए इसको माइनस लिखेंगे, minus rho two G H two, rho two कितना तेरह हजार छह सौ के जी पर मीटर क्यूब, ये आपका जी हो गया नाइन पॉइंट एट वन, और ये एच टू देखिए that is ten minus two x, ten minus two x आपका सेंटीमीटर में है क्योंकि देखिए टेन आपका सेंटीमीटर में, एक्स सेंटीमीटर में है, तो ये टेन माइनस टू एक्स भी सेंटीमीटर में है, इसको मैंने हंड्रेड से डिवाइड कर दिया तो ये भी आपका किस में आ गया, मीटर में आ गया। तो यहां से आपकी किसकी वैल्यू आ गई, एक्स की वैल्यू निकल के आ गई। हमें क्या निकालना है, difference in the level of mercury निकालना है। ये देखिए डिफरेंस मरकरी के डिफरेंस तो इतना है ना, खाली इतना है, difference in the level of mercury ये है आपका। तो x आप निकाल चुके हैं इस इक्वेशन को सॉल्व करके, टेन माइनस टू एक्स हमको निकालना है। तो देखिए टू एक्स, ये x की वैल्यू हमने यहाँ पे पुट कर दी, तो difference in the level of mercury कितना आ जाएगा, eight point zero one six centimetre. फिर हम देखते हैं एक और प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर सेवंथ। देखिए इसमें figure shows a conical vessel having its outlet at A to which a U-tube manometer is connected. The reading of the manometer when the vessel is empty, हमको रीडिंग ऑफ द manometer निकालना है जब वेसल क्या रहेगा, empty and completely filled with water. ये दो कंडीशन है, तो हमको manometer की क्या करना है, रीडिंग फाइंड आउट करना है। ठीक, बिल्कुल सिंपल प्रॉब्लम। देखिए हम करते हैं, तो देखिए ये इस तरीके का अरेंजमेंट है। ठीक, तो हमको क्या निकालना है इसमें, हमें ये एच वन की वैल्यू फाइंड आउट करना है, हमें एच वन की वैल्यू फाइंड आउट करना। तो देखिए ये हमारी रेफरेंस लाइन है, यहाँ पे देखिए प्रेशर क्या रहेगा, सेम, जितना प्रेशर इसके कारण रहेगा उतना ही प्रेशर इसके कारण रहेगा। इसके कारण कितना प्रेशर रहेगा, rho one G H one रहेगा, और इसके कारण प्रेशर कितना रहेगा, rho two G H two रहेगा। ठीक है, तो देखिए ये आपका यहाँ पे दोनों प्रेशर क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो इसके कारण मैंने प्रेशर लिखा, ये मरकरी है, कितना आएगा? तेरह हजार छह सौ, जी कितना है? नाइन पॉइंट एट वन, यहाँ पे एच वन कितना है? ट्वेंटी सेंटीमीटर, उसको मैंने मीटर में ले लिया। अब ये नीले वाले लिक्विड के कारण प्रेशर कितना है, rho two G H two, तो रो टू कितना है? One thousand, G nine point eight one, H two, H two आपका कितना है, ये एच वन के जितना है, एच टू आपका कितना है, एच वन के जितना है। ठीक, इससे आप क्या निकाल लेंगे, एच वन की वैल्यू निकाल लेंगे, ये एच वन आपका निकल जाएगा। इसके बाद इसका सेकंड केस देखिएगा, when the vessel is completely filled with water. ठीक, अब हमने इसमें पानी भर दिया, पानी भर गया तो लिक्विड यहाँ पे क्या करेगा, प्रेशर लगाएगा, तो मरकरी यहाँ पे ऊपर चढ़ जाएगा। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक की हाइट आपने निकाला था, जिसको आपने क्या बोला था, एच वन था जो आपका, ठीक है, यहाँ पे आपने हमने क्या बोला था, जो आपका एच टू था वो अपना क्या था, एच वन था। तो ये एच वन आप निकाल चुके हैं, ये वाला, ये एच वन आप निकाल चुके हैं। तो ये एच वन देखिए मैंने लिख दिया टू पॉइंट सेवन टू मीटर यहाँ पे मैंने लिख दिया। तो पानी यहाँ पे भरा तो मरकरी यहाँ पे ऊपर चला गया। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि पहले यहाँ तक था मरकरी, अब पानी ने इसको प्रेशर लगाया तो ये वाई नीचे चला गया। यहाँ पे अगर वाई नीचे जाएगा तो यहाँ पे वाई क्या करेगा, ऊपर जाएगा। देखिए पहले ये लेवल था इसका, ये देखिए पुराना लेवल आपको इस वाले फिगर में नजर आ रहा है। तो यहाँ पे ये वाई नीचे गया, तो यहाँ पे वाई नीचे जाएगा तो यहाँ पे वाई क्या होगा, ये ऊपर जाएगा। तो इसका नया अरेंजमेंट देखिए, ये इसका नया अरेंजमेंट, ये भी वाई है, ये भी वाई है और ये भी वाई है। ठीक, तो ये वाला सिस्टम अब क्या बन गया, ऐसा बन गया, क्योंकि आपने क्या करा, इसमें पानी भर दिया। ठीक, तो अब हम करते हैं सॉल्व इसको। हम जानते हैं pressure at the left limb, देखिए ये आपकी रेफरेंस लाइन है, तो इतने मरकरी के कारण यहाँ पे जितना प्रेशर आएगा उतना ही प्रेशर यहाँ पे इतने लिक्विड के कारण आएगा। इतने लिक्विड के कारण मतलब इसके कारण, इतने के कारण और इतने के कारण। तो इतने मरकरी के कारण यहाँ पे देखिए कितना प्रेशर आएगा इस पॉइंट पे, दैट इज रो जी, ये वाली दूरी, रो जी ये वाली दूरी कितनी होगी, that is, that is twenty plus two Y, twenty plus two Y. तो देखिए यहाँ पे ट्वेंटी को मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया और टू वाई को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए इसको मैंने क्या करा, सौ से डिवाइड कर दिया है।
तो ये पूरा डिस्टेंस कितना हो गया, point two plus two Y divided by hundred. तो ये हो गया रो की वैल्यू, ये जी की वैल्यू हो गई और ये किसकी वैल्यू हो गई, एच की। अब यहाँ पे उतना ही प्रेशर आएगा जितना प्रेशर यहाँ पे है, तो यहाँ पे प्रेशर एक तो इतने के कारण आएगा, इतने के कारण प्लस इसके कारण आएगा, ठीक। तो अपने को ये दूरी मालूम होनी चाहिए, ये प्लस ये आपको मालूम होनी चाहिए, तभी तो आप रो जी एच कर पाएंगे। तो वाटर के लिए रो कितना है, 1000, जी 9.81, एच को देखिएगा, एच हम समझते हैं, तो पहले ये दूरी देखिए, ये कितना आपका 3 मीटर, फिर यहां से यहां तक दूरी आपने पह-, पहले निकाला था पिछले प्रॉब्लम में, वो कितना है 2.72 मीटर, और ये जो डिस्टेंस है ये आपका कितना है, दैट इज वाई, वाई आपका सेंटीमीटर में है और ये दूरी देखिए दोनों आपके मीटर में है, तो इस-, इसको मैंने 100 से डिवाइड करा ताकि ये मीटर में कन्वर्ट हो जाए। इस इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of Y. ये आपका वाई की वैल्यू हो गई। अपने को क्या निकालना है, difference of the mercury level निकालना है टू लिम्स में। तो difference of the mercury level two limbs में देखिए यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, ये देखिए difference of the mercury level है टू लिम्स में, ये कितना है ट्वेंटी प्लस टू वाई है। तो देखिए ट्वेंटी प्लस टू वाई में मैं वाई की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूंगा 11.45 सेंटीमीटर, तो ये देखिए ये इतना आ जाएगा। रीडिंग ऑफ द manometer क्या होगा, that will be equal to difference of the mercury level in the two limbs. ठीक, तो हमको, हमने क्या कंसेप्ट लगाया, जितना प्रेशर यहाँ पे आएगा इतने मरकरी के कारण, उतना ही प्रेशर यहाँ पे आएगा इस पानी के कारण प्लस इस पानी के कारण। ठीक, तो इस तरीके से ये वाला आसानी से प्रॉब्लम सॉल्व हो गया।